नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 30 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। किशोरों के टीकाकरण में देश में Bihar दूसरे स्थान पर। जल्द बनाए जाएंगे सड़कों के लिए मेंटेनेंस पॉलिसी। Bihar में नए पर्यटन स्थलों को जल्द ही किया जाएगा विकसित। Bihar में मिले कोविड 19 के 1000 से ज्यादा मामले। Bihar में बन रहे देश के सबसे बड़े अस्पताल का पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे उद्घाटन। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। किशोरों के टीकाकरण में देश में Bihar दूसरे स्थान पर। कोरोना की जारी तीसरी लहर के बीच किशोरों के टीकाकरण का काम Bihar समेत देश भर में किया जा रहा है, जिसके बाद ही देश भर में कोरोना टीकाकरण का काम भी हो रहा है। हालांकि इस मुहिम में Bihar ने अपने नाम बड़ा कारनामा किया है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में अब तक अड़तीस लाख उनतीस हजार आठ सौ एक किशोरों को कोरोना का टीका लगाया जा चुका है। सबसे खास बात यह है कि Bihar टीकाकरण की इस रफ्तार के बाद पूरे देश में किशोरों के टीकाकरण में Bihar दूसरे स्थान पर आ गया है। पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है। यहां अब तक सत्तासी लाख बीस हजार चार सौ चार किशोरों को टीका लगाया जा चुका है। इसके साथ ही अब तक पैंतालीस फीसदी किशोरों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। वहीं छत्तीस लाख उनचालीस हजार तीन सौ उनतीस टीका का डोज लगाकर मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे गिरीन्द्र शेखर बोस की। गिरीन्द्र शेखर बोस का जन्म आज ही के दिन यानी कि 30 जनवरी अठारह सौ सतासी को Bihar के Darbhanga Bengal Presidency में हुआ था। गिरीन्द्र शेखर बोस 20वीं सदी के शुरुआती दक्षिण एशियाई मनोविश्लेषक थे, जो भारत मनोविश्लेषणात्मक समाज के पहले अध्यक्ष थे। बोस ने सिगमंड फ्रायड के साथ 20 साल की बातचीत की। फ्रायड के ओडिपल सिद्धांत को बारीकियों पर विवाद करने के लिए जाने जाते हैं। उन्हें कुछ लोगों ने पश्चिम पद्धतियों के गैर पश्चिमी संघर्षों के प्रारंभिक उदाहरण के रूप में भी इंगित किया है। इसके अलावा उन्होंने आरजी में भारत में पहली सामान्य अस्पताल मनोचिकित्सा इकाई भी शुरू की। उत्तर पूर्वी electronic power corporation limited NEEPCO ने निकाली रिक्तियां। उत्तर पूर्वी इलेक्ट्रॉनिक पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड ने ट्रेड अप्रेंटिस के कुल मिलाकर छप्पन पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए की बात करें तो इसमें इलेक्ट्रीशियन, फिटर, बॉयलर, प्लम्बर तय किया गया है। वहीं शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास दसवीं पास और संबंधित ट्रेड में आईटीआई की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख चौबीस फरवरी दो हजार बाईस तक आधिकारिक website W W W dot N E E P C O dot co dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। जल्द बनाए जाएंगे सड़कों के लिए मेंटेनेंस पॉलिसी। Bihar में निर्माणाधीन सड़कों को लेकर बीते दिन CM Nitish ने समीक्षा बैठक बुलाई। इस दौरान CM Nitish Kumar ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पथ निर्माण विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग एवं भवन निर्माण विभाग की मेंटेनेंस पॉलिसी के लिए समीक्षा बैठक की।
इस बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि अच्छी सड़कें, पुलों और भवनों का बेहतर निर्माण करने के साथ साथ उसका ठीक ढंग से मेंटेनेंस करना भी हम लोगों का उद्देश्य है। इसी को ध्यान में रखते हुए सड़कों की मेंटेनेंस पॉलिसी को लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम के दायरे में लाया गया है, जिसकी मदद से ही सड़कों के रखरखाव संबंधी लोगों की शिकायतों का निवारण हो सके। इस सड़कें मेंटेन रहेंगी तो अच्छी दिखेंगी और आवागमन भी सुलभ होगा। इस दौरान CM Nitish ने साफ कहा कि यह काम विभाग द्वारा ही किया जाए। पथ निर्माण विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग एवं भवन निर्माण विभाग जल्द से जल्द विभागीय अनुरक्षण नीति की कार्य की योजना बनाए। Bihar में मिले कोविड 19 के 1000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 1302 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या सतहत्तर सौ बारह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में पंद्रह, अरवल में नौ, औरंगाबाद में सत्ताईस, बांका में सत्ताईस, बेगूसराय में एक सौ दो, भागलपुर में चौसठ, भोजपुर में नौ, बक्सर में पच्चीस, दरभंगा में उनचालीस, east Champaran में एक सौ सोलह, गया में दो, गोपालगंज में तैंतीस, Jamui में सोलह, jehanabad में शून्य, kaimur में चार, katihar में अट्ठाईस, खगड़िया में ग्यारह, kishanganj में तेरह, lakhisarai में चौदह, madhepura में इकसठ, madhubani में छियालीस, munger में तिरसठ, Muzaffarpur में इकसठ, nalanda में आठ, nawada में दस, patna में दो सौ इक्कीस, purnea में चौवालीस, rohtas में पैंतीस, saharsa में अंठानवे, samastipur में उनहत्तर, saran में अठहत्तर, shiekhpura में चौदह, sheohar में छह, sitamarhi में तैंतीस, siwan में बीस, supaul में बारह, vaishali में एक सौ पैंसठ, West Champaran में अड़तीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा अठारह ऐसे मामलों की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख तिरपन हजार तीन सौ दस सैंपल की जांच हुई। वहीं इस दौरान पच्चीस सौ सतहत्तर मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। Bihar में नए पर्यटन स्थलों को जल्द ही किया जाएगा विकसित। Bihar में नए पर्यटन स्थलों को विकसित करने की तैयारी हो रही है। चल रही मीडिया खबरों के अनुसार Bihar सरकार स्थायी जल जमाव वाले बड़े इलाके को पर्यटन स्थल के तौर पर विकसित करने जा रही है। पहली सूची में ऐसे पांच क्षेत्रों का चयन किया गया है। बीते दिनों हुई बैठक में Bihar राज्य आर्द्र भूमि प्राधिकरण की बैठक में इसको लेकर के कई फैसले किए गए, जिसके तहत यह पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग इन्हें रामसर साइट की सूची में करने जा रहा है। पहली सूची में ऐसे पांच क्षेत्रों का चयन किया गया है। बैठक में तय किया गया है कि सौ हेक्टेयर से अधिक आर्द्र भूमि वाले इलाकों के विकास की योजना बने। पहले चरण में नागी, नकटी, बरैला, गोगाबिल और कुशेश्वर स्थान का चयन किया गया है। चंचल कुमार केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर, तो वहीं एस सिद्धार्थ को मिला सामान्य प्रशासन का प्रभार। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव और सामान्य प्रशासन विभाग की जिम्मेदारी संभाल रहे चंचल कुमार बीते दिनों केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के लिए विरमित कर दिए गए हैं, जिसके बाद ही अब उनकी जगह साल उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के एस सिद्धार्थ को सामान्य प्रशासन विभाग के अपर मुख्य सचिव का प्रभार सौंपा गया है। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक एस सिद्धार्थ के पास अपर मुख्य सचिव जन शिकायत, सामान्य प्रशासन विभाग, Bihar प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी के मिशन निदेशक और Bihar लोक प्रशासन और ग्रामीण विकास संस्थान बीपार्ट के महानिदेशक का भी अतिरिक्त प्रभार रहेगा। वर्ष उन्नीस सौ बानवे बैच के अधिकारी चंचल कुमार अब केंद्र सरकार के अधीन सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय में पदस्थापित होंगे।
शिक्षा विभाग के नए फरमान पर शिक्षा मंत्री ने रखा अपना पक्ष। Bihar में शराबबंदी कानून लागू है। हालांकि शराबबंदी लागू होने के बावजूद Bihar में क्या खेल हो रहा है ये तो आप भी देख ही रहे होंगे। हालांकि इन सबके बीच चौंकाने वाला वाकया तो तब हुआ जब Bihar में जारी शराबबंदी को लेकर शिक्षा विभाग ने शिक्षकों को शराबियों को ढूंढने के काम में लगा दिया, जिसके बाद से ही Bihar के सरकारी शिक्षकों में तो बहुत ही आक्रोश है। वहीं अब इस फैसले को लेकर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने अपना पक्ष रखा है। उन्होंने इस फरमान के बारे में कहा कि Bihar में शराबबंदी है, सरकार ने सभी से अपील की है कि इसे सख्ती से लागू करना चाहिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। शिक्षक भी इसमें शामिल है, शिक्षक भी गुप्त तरीके से पुलिस को सूचना देंगे, पुलिस उनकी पहचान उजागर नहीं करेगी, कृपया कंफ्यूजन पैदा ना करें। Bihar में अभी नहीं मिलेगा शीतलहर से छुटकारा। Bihar में आमतौर पर मकर संक्रांति के बाद ठंड में कमी देखने को मिलने लगती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि इस बार Bihar में ठंड की शुरुआत भी देरी से हुई। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अभी ठंड का प्रकोप देखने को मिलने वाला है। आने वाले कुछ दिनों तक तो लोगों को ठंड से राहत मिलने की कोई खास उम्मीद तो नहीं है। यही कारण है कि patna समेत राज्य के छब्बीस जिलों में शीतलहर का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो फिलहाल तीन से चार दिनों तक मौसम ऐसा ही रहेगा। मौसम विभाग ने जो अलर्ट जारी किया है उसके मुताबिक अगले तीन से चार दिनों के बीच कई जिलों में पारा दो से चार डिग्री तक और नीचे जा सकता है। पछुआ हवाओं के कारण अधिकतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। कनकनी पहले से ज्यादा महसूस हो रही है। शिक्षक नियोजन में छठे चरण के बचे अभ्यर्थियों को मिलेगा एक और मौका। Bihar में कोरोना के जारी माहौल के बीच छठे चरण के शिक्षक नियोजन का काम हो रहा है। इसके खत्म होते ही सातवें चरण के शिक्षक नियोजन का काम शुरू किया जाएगा। हालांकि इन सबके बीच अब शिक्षक नियोजन के छठे चरण के अभ्यर्थियों को एक और मौका मिलने वाला है। खबरों की माने तो Bihar शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से ऐसी नियोजन इकाइयों की सूची मांगी है जहां फर्स्ट राउंड से लेकर थर्ड राउंड तक किसी वजह से काउंसलिंग नहीं हो पाई या काउंसलिंग रद्द हो गई। जानकारी के मुताबिक सातवें चरण से पहले शिक्षा विभाग बचे हुए अभ्यर्थियों को एक और मौका देने वाला है। मिली जानकारी के अनुसार छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तहत फर्स्ट और सेकंड राउंड की काउंसलिंग में अड़तीस हजार अभ्यर्थियों का चयन हुआ है और थर्ड राउंड की काउंसलिंग में एक अनुमान के मुताबिक करीब पांच हजार अभ्यर्थियों का चयन होने की संभावना है। छठे चरण में नब्बे हजार सात सौ बासठ पदों के विरुद्ध महज करीब पैंतालीस हजार से भी कम अभ्यर्थियों का चयन अब तक हो पाया है। नेहा सिंह राठौर को गायिका देवी ने दी नसीहत। अपने व्यंग भरे गाने के लिए मशहूर नेहा सिंह राठौर इन दिनों यूपी में काबा गाने को लेकर सुर्खियों में है, जिसके बाद से उनके गाने को लेकर विपक्ष जहां उत्साहित है तो सरकार पक्ष की तरफ से बयानबाजियां जारी है। इन सबके बीच अब नेहा सिंह राठौर के गाने पर गायिका देवी ने दो टूक नसीहत दी है। देवी ने कहा कि उनका गीत वायरल हो रहा है। मैंने देखा कि वो फेसबुक लाइव पर रो रो कर कह रही हैं कि लोग उन्हें काफी ट्रोल कर रहे हैं। समस्याओं को उजागर करना कहीं से भी गलत नहीं है। मैं भी Bihar की रहने वाली हूं और Bihar की समस्याओं पर मैं भी कहती रहती हूं और ज्यादा डेवलपमेंट होने की जरूरत है, लेकिन ये कहना ठीक नहीं है कि यूपी में काबा या फिर Bihar में काबा। यूपी और Bihar में काफी कुछ अच्छा भी है।
सरकार से लिपिक सेवा के यूडीसी और एलडीसी के पदों के नाम बदलने की उठी मांग। Bihar में लिपिक सेवा के यूडीसी और एलडीसी के पदों का नाम बदलने की मांग अब उठाई जाने लगी है। सरकार से इसको लेकर Bihar के राज्य कर्मियों ने मांग भी की। इस बाबत Bihar सचिवालय सेवा संघ ने कार्मिक विभाग से कहा है कि थर्ड ग्रेड और फोर्थ ग्रेड का नाम देकर कर्मियों को शर्मसार करने की व्यवस्था खत्म होनी चाहिए। संघ ने इस मामले में Bihar सरकार को साल दो हज़ार अठारह में हुए समझौते की याद दिलाई है, जिसमें ही Bihar में केंद्रीय सचिवालय की तरह सुविधाएं लागू करने की बात हुई थी। इसमें केंद्रीय सचिवालय की तरह ही सहायक के पद का नाम सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, यूडीसी का पदनाम उच्च वर्गीय सहायक और एलडीसी का पदनाम निम्न वर्गीय सहायक रखा जाना है। आपको बता दें कि Bihar सचिवालय में फिलहाल सोलह सौ लिपिक वर्ग के कर्मचारी कार्यरत हैं, इन्हें क्लर्क कहा जाता है। छह फरवरी तक खोले स्कूल, नहीं तो सात से राज्यव्यापी आंदोलन। Bihar में कोरोना की जारी तीसरी लहर को ध्यान में रखते हुए Bihar के सभी शैक्षणिक संस्थानों को बंद कर दिया गया है। हालांकि अब मामलों में गिरावट देखने को मिलने लगी है, लेकिन Bihar सरकार की तरफ से छह फरवरी तक Bihar में पाबंदियों को लागू किया गया है, जिसके कारण ही अभी तो शैक्षणिक संस्थानों को खोलने की कोई संभावना नहीं है। लेकिन छह फरवरी के बाद सरकार को अब स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर अल्टीमेटम दे दिया गया है। Private school and children welfare association ने साफ कहा है कि अगर छह फरवरी तक दिशा निर्देश पारित नहीं होगा तो सात फरवरी से राज्य में इस आंदोलन की शुरुआत कर दी जाएगी। स्कूलों को बंद करके सरकार बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। इतना ही नहीं, स्कूलों को खोलने की मांग को लेकर एसोसिएशन द्वारा सभी जिला मुख्यालयों में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया जा रहा है। एमएलसी चुनाव के लिए भाजपा और जदयू में बनी सहमति। Bihar में भले ही विधान परिषद के चुनाव को लेकर कोई आधिकारिक तारीख जारी नहीं की गई हो, लेकिन चुनावी दलों ने अपनी अपनी तैयारियों को जरूर तेज कर दिया है। इसी कड़ी में अब एनडीए में भी सीटों को लेकर जारी विरोध थम गया है, जिसके तहत ही बीते दिन एमएलसी चुनाव को लेकर के भाजपा और जदयू में सीटों का बंटवारा हो गया। Bihar विधान परिषद की चौबीस सीटों पर होने वाले चुनाव में भाजपा तेरह सीटों और जदयू ने ग्यारह पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। भाजपा अपनी तेरह सीटों में से एक केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस वाली लोजपा को देगी। दोनों दलों के नेताओं ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह घोषणा की है। इस दौरान मीडिया को Bihar भाजपा के प्रभारी भूपेंद्र यादव, प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल, जदयू की तरफ से शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने संबोधित किया, जिसके बाद ही केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा कि हम एक मिशन पर चल रहे हैं और Bihar विकास के पथ पर अग्रसर है। patna में होगा तेईस नए पार्कों का निर्माण। राजधानी patna वासियों को आने वाले समय में और ज्यादा शुद्ध हवा देने की योजना बनाई जा रही है। वर्तमान समय में राजधानी वासियों के लिए कुल मिलाकर बहत्तर पार्क तो है ही, अब patna में तेईस और पार्क का निर्माण होने वाला है। patna पार्क प्रमंडल ने उन सभी पार्कों को चिन्हित कर मंजूरी के लिए विभाग को भेजा है। मंजूरी के अनुसार तेईस पार्कों में तीन पार्क राजेंद्र नगर में, तीन पाटलिपुत्र में, एक एजी कॉलोनी में, एक कृष्णानगर में और तेरह कंकड़बाग इलाके में है। सभी पार्कों के विकसित होने के साथ ही इन इलाकों में वातावरण में शुद्धता आने के साथ ही सुंदरता भी बढ़ेगी। उम्मीद है कि patna वासियों को इन पार्कों की सौगात अगले महीने मिलने वाली है। कई ट्रेनों के परिचालन में हुआ बदलाव, यात्रीगण कृपया ध्यान दें। धनबाद गोमो रेलखंड के निचितपुर और तेलुमारी स्टेशन के बीच रोड अंडरब्रिज का निर्माण होने से आने वाले दिनों में कई ट्रेनों का परिचालन प्रभावित होने वाला है, क्योंकि इस रोड अंडरब्रिज के बनने के कारण 30 जनवरी, 10 फरवरी और 22 फरवरी को सुबह साढ़े आठ बजे से शाम साढ़े पांच बजे तक और 9 घंटे के लिए ट्रैफिक और पावर ब्लॉक किया जाएगा। यही कारण है कि ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप ही गाड़ी संख्या शून्य तीन पांच चार पांच, शून्य तीन पांच चार छह Asansol Gaya Asansol MEMU passenger special, शून्य तीन पांच पांच तीन, शून्य तीन पांच पांच चार Asansol Varanasi Asansol MEMU passenger special और शून्य तीन पांच शून्य तीन और शून्य तीन पांच शून्य चार Bardhaman Hatia Bardhaman MEMU passenger special को 30 जनवरी 2022 से 10 फरवरी और 22 फरवरी को निस्तारीकरण कर दिया गया है। इसके साथ ही कई अन्य ट्रेनों को नियंत्रित या पुनर्निर्धारित करके चलाया जाएगा। Bihar में बन रहे देश के सबसे बड़े अस्पताल का पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे उद्घाटन। Bihar की राजधानी patna में देश का सबसे बड़ा अस्पताल बन रहा है। केंद्र सरकार ने ईएसआईसी के तहत Bihar के patna के अलावा राजस्थान के अरवल में बड़ा मेडिकल कॉलेज से अस्पताल खोलने का फैसला किया था। अब ये फैसला सरजमीन पर उतरने वाला है। सबसे खास बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही दोनों मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन करेंगे। दोनों जगह इसी सत्र से मेडिकल की पढ़ाई शुरू होने की उम्मीद है। patna जिले के बिहटा प्रखंड के सिकंदरपुर में बने ईएसआईसी अस्पताल में पूरे देश के लोग इलाज कराने आएंगे। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार और पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव की माने तो इस अस्पताल से Bihar के मगध और शाहाबाद क्षेत्र के लोगों को विशेष लाभ होगा। वहीं उन्होंने कुछ वार्डों में निरीक्षण भी किया। राजद के साथ आने के लिए तेज प्रताप ने रखी नीतीश कुमार के लिए शर्त। तेज प्रताप ने नीतीश कुमार और Bihar सरकार के मंत्री मुकेश सहनी के साथ आने पर बड़ा बयान दिया है। इसको लेकर बीते दिन लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव के संगठन छात्र जनशक्ति परिषद का कार्यकर्ता सम्मेलन हुआ, जिसमें ही तेज प्रताप यादव ने अपनी बात कही है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हमने लगातार कहा है कि हमारा दरवाजा तो सबके लिए खुला है, हम दरवाजा सबके लिए खोल कर रख रहे हैं। अगर नीतीश कुमार आना चाहते हैं तो आए, लेकिन वो युवाओं को रोजगार देने की बात करेंगे तभी हम उनके साथ आएंगे। युवाओं को रोजगार देने के लिए नीतीश कुमार आगे बढ़ते हैं तो हम उनके साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने रेलवे भर्ती को लेकर प्रदर्शन कर रहे छात्रों का भी समर्थन किया। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हम मांग करते हैं कि छात्र के साथ न्याय होना चाहिए। लालू यादव की किस्मत का 15 फरवरी को आएगा बड़ा फैसला। लालू यादव अपनी तबीयत खराब होने के कारण अभी जेल से बाहर निकले ही थे कि एक बार फिर से उनके जेल जाने की संभावनाएं बनती जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ की अवैध निकासी के मामले में सीबीआई की विशेष अदालत में लालू यादव से जुड़े चारा घोटाला मामले में बहस पूरी हो गई है। खबरों की माने तो सीबीआई की विशेष अदालत ने डोरंडा कोषागार मामले में आखिरी आरोपी डॉक्टर शैलेश कुमार द्वारा मामले पर अंतिम बहस पूरी की। हालांकि सीबीआई की विशेष अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। शनिवार को कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई पूरी की और अब 15 फरवरी को अपना फैसला सुनाएगी। उसी दिन लालू यादव सहित अन्य आरोपियों को लेकर अदालत का फैसला आ सकता है।
मुकेश सहनी को मिली धमकी। वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी बीते कुछ दिनों से लगातार मीडिया की सुर्खियों में बने हुए हैं। वहीं बीते दिन एक बार फिर से उनकी चर्चाएं शुरू हो गई। हालांकि इस बार वो चर्चा में अपने किसी बयान के कारण नहीं आए, बल्कि ऐसी खबर आई है कि वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी को जान से मारने की धमकी दी गई है। दावा है कि इसी बीच Bihar सरकार के कैबिनेट मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी, विकासशील इंसान पार्टी के जिला महासचिव शिवनाथ सहनी का कहना है कि 23 जनवरी को एक अज्ञात नंबर से उनको कॉल आया, जिसमें उनको और उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दी गई है। इसके साथ ही कॉलर ने पार्टी सुप्रीमो मुकेश सहनी को भी जान से मारने की धमकी दी है और उनकी पार्टी के जिला महासचिव शिवनाथ सहनी को भी जान से मारने की धमकी मिली है। जिसके बाद ही पार्टी के जिला महासचिव को कहा गया है कि प्रधानमंत्री कार्यालय में ज्ञापन देकर सरकार से अपील की है कि Bihar सरकार के कैबिनेट मंत्री मुकेश सहनी को जेड प्लस सिक्योरिटी दी जाए। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर आरसीपी सिंह ने दी दो टूक नसीहत। अगले महीने से उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, जिसमें Bihar के राजनीतिक दल भी जोर शोर से इसका हिस्सा बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि आगामी चुनाव में एनडीए के एक साथ मैदान में उतरने की उम्मीद जताई जा रही थी। इसके लिए आरसीपी सिंह को भी लगाया गया था ताकि वो दोनों पार्टियों के बीच में बातचीत कर कोई रास्ता निकाल सके, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और जदयू भाजपा ने अलग अलग ही मैदान में उतरने का फैसला लिया है। हालांकि अब आरसीपी सिंह की तरफ से बीते दिन जदयू को दो टूक नसीहत दी गई है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि लोग मनोरंजन करते हैं, उन्हें करने दीजिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में एनडीए को काम करने के लिए बैठाया गया है तो वो काम करेंगे, बीच में किसी को दाएं बाएं करने की क्या जरूरत है। Bihar की जनता ने 2020 में 2025 तक काम करने के लिए अवसर दिया है। एमएलसी सीट न मिलने पर मांझी ने किया सरेंडर। बीते दिन एमएलसी चुनाव को लेकर भाजपा और जदयू के बीच में सीट का बंटवारा हो गया। हालांकि सीट के बंटवारे में उम्मीद थी कि मांझी और मुकेश सहनी की पार्टी को भी सीट दी जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जिसके बाद ऐसी उम्मीद थी कि शायद मांझी का गुस्सा देखने को मिलेगा, लेकिन Bihar में एमएलसी चुनाव के लिए भाजपा और जदयू की तरफ से सीट नहीं देने के बाद पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हमने सरेंडर कर दिया है। हम के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने शनिवार को कहा कि जदयू और भाजपा की हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमको शामिल होने के लिए जदयू के विजय चौधरी की तरफ से बुलावा आया था, लेकिन हमारे पार्टी प्रमुख जीतन राम मांझी patna में नहीं थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने वाले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की नाथूराम गोडसे ने 1948 में आज ही के दिन जान ले ली थी। इंडियन एयरलाइंस के फोकर फ्रेंडशिप विमान का 1971 में अपहरण हुआ था। सैंतालीस वर्षों बाद उन्नीस में महात्मा गांधी की अस्थियां संगम में विसर्जित हुई थी। चेन्नई की एक विशेष अदालत ने 2008 में बहुचर्चित स्टाम्प घोटाले के मामले में मुख्य आरोपी अब्दुल करीम तेलगी को 10 साल की सजा सुनाई। 2009 में हुए ऑस्ट्रेलिया ओपन के मिक्स्ड डबल मुकाबले में सानिया मिर्जा और महेश भूपति की जोड़ी फाइनल में पहुंची। उन्नीस सौ तेरह में प्रसिद्ध भारतीय महिला चित्रकार अमृता शेरगिल का जन्म हुआ। अभिनेत्री गुरदीप कोहली का 30 जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को जन्म हुआ। Hindi साहित्यकार माखनलाल चतुर्वेदी का उन्नीस सौ अड़सठ में निधन हुआ। आज के दिन को महात्मा गांधी स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है।
टीम इंडिया का 2022 का स्केड्यूल है पावर पैक्ड। साल 2022 की शुरुआत हो चुकी है और इस नए साल का पहला महीना भी समाप्त होने को है। ऐसे में जान लीजिए कि भारत की क्रिकेट टीम का स्केड्यूल इस साल कैसा रहने वाला है। भारतीय टीम किस किस देश के खिलाफ मुकाबले खेलेगी और किस किस टूर्नामेंट में कौन कौन से महीने में उतरेगी। एक तरह से देखा जाए तो टीम इंडिया का 2022 का स्केड्यूल काफी पावर पैक्ड है, जिसमें दो मल्टीनेशनल टूर्नामेंट खेले जाने हैं। स्केड्यूल को देखें तो फरवरी से लेकर दिसंबर तक ऐसा कोई महीना नहीं जाएगा जब भारतीय क्रिकेट मैदान पर नहीं उतरेंगे। यहां तक कि दो महीने तक तो वो हर दिन क्रिकेट आईपीएल के रूप में देखी जा सकेगी। पावर पैक्ड स्केड्यूल इसलिए भी है क्योंकि पिछले दो साल में कोरोना वायरस महामारी के कारण बहुत कम क्रिकेट खेली गई है। मैसेज का स्क्रीनशॉट लिया तो मिल जाएगा अलर्ट। फेसबुक मैसेंजर को हाल ही में कई फीचर्स मिले हैं। मैसेंजर को मिलने वाली सुविधाओं में end to end encryption, screenshot detection, message reaction, typing indicator शामिल है। मैसेंजर के ऑप्ट इन और end to end encrypted chat के लिए फीचर्स को रोल आउट किया गया है। स्क्रीनशॉट डिटेंशन फीचर और मैसेज रिएक्शन फीचर कुछ ऐसा खास फीचर है जिनका व्हाट्सएप यूजर लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। हालांकि अब जब फेसबुक ने मैसेंजर के लिए फीचर्स उपलब्ध करा दिए हैं तो जल्द ही व्हाट्सएप पर भी इन्हें पेश किया जाएगा। यानी कि आने वाले समय में अगर आपकी मैसेज का कोई स्क्रीनशॉट लेता है तो इसका आपको अलर्ट मिल जाएगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है शंकर मुखिया, प्रिंस राजा, कुंदन कुमार यादव, राजू कुमार पाल, हृदय कुमार, संजय कुमार, जयकृष्ण कुमार, योगेंद्र कुमार, विजय कुमार विवेका, पंपाल कुमार, रंजीत सिंह, मनीष कुमार, नरेश कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार में कोरोना के मौजूदा हालात को देखते हुए सभी शिक्षण संस्थानों को खोल देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।